दोस्तों स्वागा थे आप सबका income tax के कौन है वीडियो में income from salaries में retirement हम लोग पढ़ रहे थे तो इसमें provident fund वाला जो part था वो हम लोगों ने last वीडियो में complete कर लिया था और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं graduate की काफी simple topic होता है लेकिन important होता है कई बार question में आपको यह देखने को मिलता है ठीक है और पिछला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो link मैंने description में डाल रखा आप जाकर के पिछला वीडियो देख सकते हैं साथ में income from salaries का भी before retirement पे जितने भी वीडियो थे वो सारे के सारे सबका link मैंने description में डाल रखा आप जाकर के पिछले वीडियो जितने भी अभी तक सब sequence में आप देख सकते हैं तो आपका पूरा जो income from salaries है वो complete हो जाएगा वहाँ पर अब देखें यहाँ पर before retirement में हम लोगों ने पूरा का पूरा जो यह before retirement वाला पार्ट था ही हम लोगों ने complete कर रखा है और link मैंने सबकार description में डाल रखा आप जाकर के पिछले वीडियो जगर चाहें तो देख सकते हैं after retirement में हम लोग provident fund last वीडियो में complete कर चुके अब ही हम लोग बात करने वाले ग्रेचुटी की ठीक है इसके बाद फिर pension, leave salary और compensation करके हम लोगों का income from salaries वाला chapter है पूरा complete हो जाएगा तो चले फिर start करते हैं अब देखें जब ग्रेचुटी की बात करते हैं तो ग्रेचुटी जो दी गई है दी गई है या फिर आप एक तरीके से यह कहिए कि यह exempt जितने limit में होती है वो उसकी बात की गई है section 10, subsection 10 के अंडर में हम लोगों की जितनी भी exempted incomes होती है वो सब आ अब देखें किया देखिए Gratitude is a payment made by the employer to an employee in appreciation of the past services rendered by the employee अब देखें जब एक employee retire होता है जब एक employee रिटायर होता है तो उसको कई तरीके के payment मिलते हैं एक हम लोगों ने provident fund discuss किया तो उसको provident fund मिलता है एक उसको देखें पेंशन मिलती है एक उसको लीव सेलरी जो उसके पा और एक यहाँ पर आता है gratitude यह तब की बात है जब वो normally अगर retire हो रहा है तो वहाँ पर उसको gratitude मिलती है मतलब अगर death भी हो जाती है तो उस case में legal hire को मिलेगा लेकिन normal case में retirement के time पे उसको provident fund का पैसा मिलता है pension का मिलता है, leave salary का मिलता है और gratitude का पैसा मिलता है तो अब इसी में हम लोगों की जो gratitude है वो आती है retirement के case में तो retirement क्या होती एक तरीके की payment होती जो की कौन देता है employer देता है अपने employee को in appreciation of past services rendered by the employee मतलब जो employee ने अपने employer के लिए इतने साल तक काम किया है उसको appreciate करते हुए वो उसको ये payment देता है gratitude का इसके बाद क्या बोले है it can be received either by the employee on his retirement और by his legal hire in case of his death अगर वो retire हो रहा है normally तो फिर वो receive करेगा नहीं तो in case अगर service के time में मतलब भी retire नहीं हुआ है उस time में अगर उसकी death हो जाती है तो उसके legal hire जो भी होंगे उनको उसका gratitude का payment पूरा का पूरा मिल जाता है इसके बाद क्या बोले है gratitude received by the employee is taxable under the head salaries ठीक है जो gratitude employee अगर receive करेगा retirement पर वो कहाँ पर taxable होगी उसकी salaries में taxable होगी ठीक है exemption की बात हम लोग बाद में करेंगे अभी यहाँ पर आप बस यह समझेए कि gratitude क्योंकि पूरी gratitude normally नहीं exempt होगी उसका कुछ पार्ट जो है वो exempt होता है वो limit हम लोग अभी निकालना सीखेंगे तो जो पार्ट exempt होगी उसको भूल जाई जो पार taxable है वो कहाँ पर taxable होगा salary sender में taxable होगा लेकिन जो पार्ट उसके legal higher receive कर रहे है in case of his death वो कहाँ पर taxable होता है income from other sources में जा करके लेकिन इन दोनों cases में क्या है इन दोनों cases में कुछ amount जो है वो exempt हो जाता है जो उसमें limit दी गई हम लोगों को section 10, subsection 10 के अंडर में मतलब जितनी limit जो है वो specify करी गई है under section 10, subsection 10 उसको हटाने के बाद taxability की बात होगी और यह taxability अगर legal hire के case में है तो वहाँ पर other sources में चला जाएगा लेकिन अगर employee के case में है तो वहाँ पर salaries में taxable हो जाएगा ठीक है काफी important point है वाला कई बार अगर objective question आप करें उसमें पूछ सकते हैं कि जो gratuity receive कर रहा है अगर employee तो वो कहाँ taxable होगी तो यहाँ पर हम लोगों यह समझ दिया कि gratuity होती क्या है अब देखे जब हम इसकी exemption की बात करते हैं gratuity के जब हम exemption की बात करेंगे यहाँ पर तो exemption के case में हम लोग इसको दो category में बाठ करके पढ़ते हैं जब भी आपको exemption की बात दी जाएगी तो exemption में आप इसको दो category बाठते हैं एक होती government employees और दूसरे होते हैं non government employees अब non government employees में ऐसा नहीं की government employees नहीं होंगे वो वो भी government employees होते हैं कुछ-कुछ cases मतलब कुछ cases में हम उनको government employees मान लेते हैं कुछ cases में हम उनको government employees नहीं मानते केस में यहाँ पर कौन आ रहा है एक तो हो गया central और state government के employees और दूसरे हो गया local authorities के employees अब local authority कौन होती है जैसे माल लिए कि जिला परशाद हो गया municipality हो गई तो यह सब local authority के अंदर में आते है central और state आपको पता है कि central government employees और state government employees कौन से होते हैं तो यह count कि जाते हैं मतलब graduate में अलग होता है leave salary में अलग होता है pension में आप जाएंगे तो उसमें अलग हो जाता है तो इसलिए मैंने आप पर बता दिया इससे इतना ज़ाद आपको deep में जानने की ज़रू होती है आपस यह आद रखे कि government employees के case में जो death come retirement graduate होता है अब इसको death come retirement graduate इसलिए कह रहे है कि या तो यह retirement में मिलती ही या फिर death of the employee के case में मिलती ही तो अगर government employee receive कर रहे है गवर्मेंट employee कौन हो गए central state government या फिर local authority के employees तो अगर इनके case में मिल लिए तो यह पूरी की पूरी exempt हो जाएगी कोई भी tax यहाँ पर इस प पर नहीं देना है और यह limit हमको बताई गई है अंडर section 10 sub section 10 sub sub section 1 ठीक है तो इसके अंडर में बताएगा नहीं याद रखेंगे कोई दिक्कत नहीं बस आप यह याद रखी कि government employees के case में death come retirement graduate is fully exempted बस इसके बाद हम लोग बात करें non government employees की तो उसके पहले आपको एक चीज़ और समझे ज़रूरी है payment of gratitude act 1972 अब देखे payment of gratitude act 1972 में यहाँ पर क्या लिखा हूँ है the payment of gratitude act applies to those employees who are working in any established factory, mine, oil field, plantation, port, railway or shop to do any skilled, semi-skilled or unskilled manual or supervisory, technical or clerical work and whether or not such person is employed in a managerial or administrative capacity but does not include employees of the central or state governments, employees governed by any act or any other rules in this respect तो यह पूरी कहानी आप पढ़िए इससे अच्छा में एक और चीज़ आपको बता दे रहा हूँ यह देखें this act applies to the concern in which 10 or more employees are employed or were employed on any day of the preceding 12 months मतलब जो हम लोगों का financial year था ठीक है जो हम लोगों का previous year चल ला था वो previous year में हम लोगों के किसी एक organization में किसी भी दिन पे अगर 10 या उससे जादा employee काम कर रहे हैं तो वो organization cover हो जाती है इस payment of gratitude act के under में payment of gratitude year 1972 ठीक है बस आपको इतना धिहान रखना है कि यह act आपको वैसे question में दे देगा वो कि जब आप question इसा solve करेंगो तो वहाँ पर देगा कि employees are covered under payment of gratitude act और they are not covered in payment of gratitude act लेकिन फिर भी आपको एक पता होना चाहिए कि कि किसको हम लोग बोल रहे हैं तो यह कहानी आप पढ़ें उससे अच्छा यह चीज़ का दान है कि 10 या उससे जादा employees अगर काम कर रहें किसी भी ओका organization में preceding 12 months में तो वह organization cover हो जाती ही payment of gratitude act के अंडर में बस अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे non government employees की अब देखे non government employees में कौन को रहें एक तो हो गए statutory corporation के employees employees को देखे basically हम लोग चार category में बाठते हैं एक हम लोगों का होता है आपर state और central ठीक है central state government के employees हो गए उसके बाद फिर local authority के employees हो गए local authority मैं आपको बता दिया ग्राम पंचायत मुंसिपर्टी यह सबको local authorities बोले जाता है उसके बाद आता है statutory corporation statutory corporation का मतलब है यह एक statute के द्वारा वहाँ पर establish होते हैं जैसे माले जी की life insurance corporation of India हो गया है ठीक है SBI act के थूँ SBI आया है RBI act के थूँ RBI आया है ठीक है national highway authority of India आया है तो यह जितने भी act के थूँ establish हो है मतलब एक act आया उस act के अंडर में इन corporation का establish किया गया तो उनको बोला जाता है statutory corporation और इसके बाद जो बच जाते हैं उनको हमलोग बोलते हैं other employees ठीक है तो यह पर central state local authority यह statutory corporation और other employees इन चार employees को हम लोग बाटते हैं कभी इनको इनको हम लोग government मानेंगे कभी इनको हम लोग non government मानेंगे किसी cases में तो यहाँ पर government employees हम लोग इनको मान रहे हैं जहों gratitude की बात करें मतलब central state और local authority और non-government employees हम लोग मानते हैं statutory corporation और other employees को तो इसके अंडर में non-government employees के case में पहले हम लोग बात करेंगे उन employees की जो की covered हो रहे है payment of gratitude act के अंडर में को कि देखें limit दोनों में अलग अलग है तो payment of gratitude act में जो cover हो रहे हैं employees उनके case में least is exempted मतलब भी जो तीन पॉइंट आपको दिये गहें इन तीन पॉइंट में से जो भी least होगा वही आपका exempt हो जाएगा from tax और यह किसमें दिया है under section 10 sub section 10 sub sub section 2 तो देखें पहला point यहां पर क्या लिखा हुआ है 15 days salary salary को underline इसलिए क्या गया क्यों कि salary का मतलब यहां पर भी अलग है जैसे rent free house हमने किया था तो वहां पर salary का मतलब अलग था provident fund हमने discuss किया था तो provident fund में भी salary का मतलब अलग था यहां पर हम बात करेंगे तो यहां पर salary का मतलब अलग होगा वह भी आपको बता रहों क्या है देखें 15 days salary based on salary last drawn for every completed year of service and part thereof in excess of six months और 20 lakh रुपीज यह maximum limit दी गई है maximum जो exemption मिलेगी वो 20 lakh रुपय तक की मिलेगी और तीसरा point इसमें बोल रहा है gratitude actually receive जैसे जब हमने house rent allowance पढ़ाता था उसमें भी तीन हम लोगों को point दिये गए तो उनमें से least होता था वो exempt हो जाता था उसी तरीके उसने draw करिए उस salary के 15 days की salary मतलब suppose करिए उसने last salary रुप करी थी वो करी थी 26,000 रुपय ठीक है last जो उसने मतलब अगर उसका मालिच जून में retire हो रहा है ठीक है अगर जून में retire हो रहा है तो यानि कि उसने मई की salary रिसीव करी होगी तो जो उसने मई की salary रिसीव करी है वो थी 26,000 रुपय अब यह 26,000 कितने दिन की है नॉर्मल आप देखेंगे working days महीने में कितने होते हैं एक महीने में working days कितने होते हैं अगर चार संडे normal cases की बात करी है देखे तो नॉर्मल cases में किता होता है 26 working days होते हैं कोई 4 sunday हम लोग अठा देते हैं तो 26 दिन की salary उसको मिली है 26,000 रुपए तो 26 दिन की 26,000 रुपए मिली है तो 15 दिन की किती मिले होगी 26,000 divided by 26 multiplied by 15 तो यानि किती हो जाएगी 15,000 रुपए तो ये 15,000 रुपए यहाँ पर आएगा ठीक है यह हो गए मारी 15 दिन की salary मतलब पूरे महीने की salary हम नहीं ले रहे पंदरा दिन की salary ले दे for every completed year of service जितने साल वो नौकरी किया है मान लिजए वो 30 साल उसने नौकरी किया है 30 साल उसने नौकरी किया होगा है ठीक मतलब जिस दिन retire हो रहा है वो मोटा मोटा aggregate उसका जो आ रहा है वो 30 साल आ रहा है जून सही वो उसने enter किया था job में जून में ही वो retire हो गया तो 30 साल उसका रहा है तो 15 इंटू 15,000 इंटू 30 किता हो गया 45 यह हो गया उसके बाद 4 0 यह यानि कि 4 लाग रुपे यह उसका हो जाएगा उसके बाद 20 लाग रुपे और ग्रेचुटी जो actual में receive कर रहा हो जाएगा उसके बाद एक और चीज़ देखें यहां पर यहां पर बोलने हैं for every completed year of service and part thereof in excess of six months अगर छे महीने से जादा होता है मतलब मान लिजे कि वो June 1990 में उसने जॉब में एंटर किया था ठीक है और जब वो रिटायर हो रहा है तो यहां पर वो February 2022 में रिटायर हो रहा है ठीक है February 2022 2022 में अगर वो रिटायर हो रहा है या फिर इसको कुछ और कर लगते था कि यह 30 साल वाला हम लोगों का मैच कर जाएसे इसको कर लगते हैं 2021 ठीक है तो 1990 से लेकर के 2020 तक हम लोगों के किते साल पूरे हुए तीस साल पूरे हुए उसके बाद जून 2020 तक जून 1990 से लेकर के जून 2020 तक किते साल पूरे हुए तीस साल पूरे हुए लेकिन जून के बाद भी वो जॉब कर रहा है वो रिटायर का हुआ है फरवरी 21 में रिटायर हुआ है तो जुलाई ऑगस्ट एक जुलाई ऑगस्ट सेप्टेंबर ऑक्टुबर नवंबर डिसेंबर जैनुरी फेबर और एट मन्स उसने जॉब करी हमाँ पर तो अब यहाँ पर जो बोले हैं आप से फॉर एवरी कंप्लीटेड इयर ओफ सर्विस एंड पार्ट दियर ओफ इन एक्सेज ओफ सिक्स मन्स तो अगर कभी भी छे महीने से जाधा एक्सीड करता है तो आप इसको क्या करोगे राउ आठ महीने लिखा है तो इसको आप कंवर्ट करके 31 साल बना दोगो तो यहाँ पर इस बर कितना आजाएगा 31 आजाएगा ठीक है और यहाँ पर अगर मालीजे 8 महीने की जगा पे इन केस मालीजे की 5 महीने अगर होते तो फिर आप यह पांच महीने को इग्नोर कर देते और आपके लिए सिर्फ किते से आप मल्टिप्लाई इसको करते हैं 30 साल से तो यहाँ पर आपका आथा 30 years तो यह हम लोगों देख लिए कि 15 days salary को किस से multiply करना है part of year क्या होता है यह सब हम लोगों ने देख लिया यह limit तो आपके absolute limit है तो इसको कुछ देखने ही नहीं 20 लाग अब देखें यहाँ पर salary का मतलब क्या है salary का यहाँ पर मतलब होता है monthly basic salary last drawn and dearness allowance आपका add हो गया होगा चाहे वो part of salary हो चाहे वो ना हो dearness allowance अगर दिया हुआ है तो फिर वो add होगा ही होगा यहाँ पर जैसे अचाहरे में हमने तब add नहीं किया था जब वो part of salary नहीं था लेकिन यहाँ पर हम तब भी add उसको करेंगे तो यह हो गई monthly basic salary जो उसने last महीने की draw करी और dearness allowance और 15 days salary मैं आपको अल्री बता दे कि कैसे हो उसमें एक महीने के अंदर में तो 26 से multiple इसको डिवाइड कर देता हम लोग तो यह होती है हमारी exemption limit अब इस वे question एक हम लोग कर लेते हैं देखिए आपे क्या बोले है Mr. R. retires from a company on 4th January 2022 after serving for 16 years at the time of retirement his basic salary was Rs.88,000 per month and he was also entitled to dearness allowance of Rs.16,000 per month on the retirement he received 12,000 back as gratitude he is covered under the payment of gratitude act compute the taxable part of gratitude तो taxable part of gratitude आपको निकालने के लिए बोल रहा है उसके पहले आपको exempted वाली जो पार्ट होगा वो आपको निकालना पड़ेगा तो अब exempted आप कैसे निकाल होगे है exempted में कैसे निकलता जो हम लोगों का least होगा और least क्या होगा सबसे पहला point 15 days की salary अब salary आप देखे कैसे निकलेगी तो जो salary हो कैसे निकलेगी basic salary plus dearness allowance तो basic salary किती दीती 88,000 रुपीज तो यह होगा 88,000 रुपीज 88,000 और प्लस आप इसमें किता कर दोगे 16,000 रुपीज यह जो dearness allowance दिया इए तो यहां हो जाएगा 16,000 रुपीज यह जो dearness allowance दिया इए तो यानि कि 000 और आठ अचे 14 चार और आठ नो 10 यानि कि यह किता होगे है एक लाग चार अजार रुपीज रुपीज यह जो गया है अब यहां पर हम लोगों को 15 days salary अगर निकाल लिए तो 15 days salary क्लिए क्या करेंगे 104 यानि कि 1,4,000 multiplied by 15 divided by 26 तो जब आप इसको solve करेंगे 1,4,000 multiplied by 15 divided by 26 तो आपका answer यहाँ पर आएगा 60,000 रुपीज अब यह आपकी हो गई 15 days की salary तो 15 days की salary यानि कि यह हो गई 60,000 और multiply किसे करते हम लोग जितने साल उसने job किया उन्होंने job कितने की साल की है 16 years दिया, यहाँ पर आपको directly उन्होंने निकाल के देजिए कि 16 years उन्होंने job करी है तो यहाँ पर आप multiply किसे करेंगे 16 से करेंगे, तो यह किता हो जागा 60,000 multiplied by 16 तो यह हम लोगों का निकलेगा 9,60,000 ठीक है 9,60,000 यहो गया second point जो actually वो absolutely limit होती है, उसकी आनिकी 20,00,000 रुपए और तीसरा point जो gratitude एक्चल में वो receive कर रहे है यानिकी कितनी 12,00,000 रुपए तो यह 12,00,000 रुपए ही आ जाएगा तो अब इन तीनों में देखें least कौन सा है 9,60,000, 20,00, और 12,00,000, इन तीनों में least है 9,60,000 रुपए तो यह 9,60,000 रुपए क्या हो जाएगा exempt हो जाएगा, अब यह exempt होगे तो taxable आगा और आपको निकालना है यहाँ पर आप लिखेंगे taxable ग्रेचुटी तो taxable ग्रेचुटी कितनी होगी जो ग्रेचुटी receive करिए 12,00,000 रुपए और exempt कितनी होगी 9,60,000 रुपए तो इसको जब आप माइनस करेंगे तो यह आपको मिलेगा 2,40,000 यानि कि 2,40,000 यह क्या हो जाएगी यह taxable ग्रेचुटी हमारी निकल कर के आजाएगी तो इस तरीके साब निकालेंगे इन केस मालीच यहाँ पर दे देता आपको 16 years and 5 months उन्होंने अपनी जो job करी हो 16 साल 5 महीने करी तो आप कितना लेते हैं आपे आप यहाँ पर 16 लेते लेकिन अगर यहाँ पर क्या दे देता 16 years and 7 months तो जो part there of होता है वो अगर 6 से जादा होता है तो मुसको convert करके एक साल बना देते हैं तो अगर 16 years 7 months होता तो हम यहाँ पर 16 से multiply करने की जगा किस से multiply करते हैं हम यहाँ पर multiply करते 17 से ठीक है तो बस इस चीज़ का ध्यान रखेगा तब जब वो cover हो payment of gratitude act के अंदर में अब हम लोग इसके बाद बात करते हैं कि जब covered नहीं होंगे तो देखे यहाँ पर क्या दिया है non government employees के case में वही statutory corporation employees and other employees और payment of gratitude act 1972 not covered मतलब employees जो है वो covered नहीं है इसमें तो उस case में क्या हो देखे वही same least is exempted और least क्या है या आप जो limit दी गई हो कि section में दी गई है under section 10, sub section 10, sub section 3 इतना जाद आप अगर नहीं व्याद रखेंगे तो वो इसमें आपके marks नहीं कटने वाले आप देखें जैसे वहाँ पर 15 days salary लिखा था first point में यहाँ पर क्या है one and a half month average salary for each completed year of service each completed year of service part there of यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर जितने absolute total आपको दिया जाएंगे 16 साल दिया गया है तो 16 साल, 16 साल, 3 महीने, 9 महीने किता दियो महीने वाला आप यहाँ पर concept खतम कर देंगे तो यहाँ पर जितना भी month अगर extra दिया है तो उसको आप भूल जाएंगे वो आपको यहाँ पर नहीं लिया जाएगा दूसरी चीज one month average salary ठीक है, one month average salary यह हो गई और multiply आपको किसे करना है each completed year of service से ठीक है, each completed year of service से अभी one month average salary क्या है याभी मैं आपको बता रहा हूँ इसके बाद second point में वही 20 लाग रुप है और तीसरे point में gratitude actually receive तो यह आपके same वही point है जो आपके covered वाले case में थे अब देखें आपे one month average salary आप कैसे निकालेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर salary पता होना चाहिए कि salary का मतलब क्या है average salary तो आप बाद में निकालोगे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा salary निकालना पड़ेगा तो आप salary यहाँ पर देखे कैसे निकलती है salary का मतलब यहाँ पर है monthly basic salary plus dearness allowance if given as per the terms of employment plus commission if based on fixed percentage of turnover और यहाँ पर आपका DP भी आ जाता है अगर dearness pay भी दिया हुआ है तो dearness pay में कोई condition नहीं देखनी अगर वो दिया है तो यहाँ पर add हो जाएगा तो यह same अगर आप देखें तो कौन सी condition है वही house rent allowance वाली यहाँ पर condition दी हुई है तो monthly basic salary plus dearness allowance अगर वो terms of employment के condition में है और फिर part of salary करके otherwise आप उसको भी छोड़ोंगे तो यहाँ पर आपनों नहीं कल ली अब यहाँ पर आपит salary निकल करके आगई तो salary निकलने के बाद आप क्या करेंगे average salary कितने महीने की होगी 10 महीने की तो 10 ako मतलब कि आप नहाँ पर जो 10 महीने थे वो, यानि कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक तो देखिए, October आ जाएगा, उसके बाद, September, August, July, June, June, July, August, September, October, उसके बाद यह हो गया, मई, April, March, Feb, Jan, जन, February, March, April, May, June, July, August, September, October, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, तो जनवरी से लेकर के, October तक की जितनी भी उसकी salary होगी, उसका average हम लोगों को निकालना है, माल लिजे कि यहाँ पर total, अब यहाँ पर इसलिए लिखा गया, aggregate of salary of 10 months immediately preceding the month in which the event occurs, event का मतल आए, क attain graduate हम ने देखी थी उसके पिछले 10 महीने, अगर retirement हुगा तो उसके पिछले 10 महीने की, total salary जो होगी वह और divide आप उसको किससे कर दोगे, 10 से, तो यहाँ पर माल लिजे कि आपने aggregate जो इसका निकाला, वो aggregate निकाला, suppose, 3,00,000. रुपए जो जनवरी से लेकर के October किसकी total salary थी मतल्ली basic salary Dearness Alliance Commission इसे बैड करके तीन लाक रुपए है अब इसको आप divide किसे कर देंगे 10 से यानि कि उसकी जो average salary निकले हो कित्ती हो जाएगी 30,000 रुपए अब यह 30,000 रुपए यह हो गई तो इसका 1.5 ठीक है 1.5 यानि कि 30,000 रुपए यहाँ पर यह आ जाएगा और multiply किसे कर देंगे अब जितने भी completed year of service होंगे उसे month को आप छोड़ देंगे part यहाँ पर हम लोग नहीं लेते हैं जब वो covered नहीं हो रहा है तो यह हम लोगों ने देख लिए कि जब not covered होगा तो in 42 years of service in a company. His average salary for the 10 months preceding September 21 is rupees 50,000 per month. He receives a gratitude of 12,50,000 compute is taxable यहाँ पर यह taxable gratitude यहाँ ठीक है compute is taxable gratitude अब देखें यहाँ पर आपको directly उन्होंने निकाल के दे दिया कि उसके पिछले जो 10 महीने थे हैं उनकी average salary क्या है जैसे यहाँ पर हम लोगों उन्होंने आपको बता दिया कि यह उसकी क्या निकली है कितनी है 50,000 तो यह उन्होंने बता दे कि उसकी average जो हमने अभी 30,000 निकाला था यह उन्होंने बता दे कि उसकी average salary जो 10 महीने की है वो 50,000 रुपए है यहाँ पर अब आपको यह निकाल के बता दे इसके बाद आपको क्या करना है आपको सीधे exemption की limit निकाली तो पहला point हम लोगों को क्या आ जाएगा 1 by 2 month of average salary तो यानि कि 1 by 2 multiplied by क्या हो जाएगा 50,000 एक तो यह होगा और multiply से कितने कितने करेंगे हम लोग 42 year से क्योंकि कितने completed year of service उनोंने दिये 42 तो यहाँ पर 42 आ जाएगा उसके बास second point में वही 20 लाक रुपया और third point में जो उसने gratitude actual में receive करी यानि कि 12,50,000 ठीक है 12,50,000 रुपीज आप देखें आप इसको multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 25,000 और 25,000 multiplied by 42 करेंगे तो यह आपका निकलेगा 10,50,000 ठीक है यह आपका निकल करके हैगा 10,50,000 तो 10,50,000 20,000 और 12,50,000 इन में से least कौन सा है यह है तो यानि कि taxable gratitude कितनी हो जाएगी जो मेली यानि कि actual में receive कितनी करी 12,50,000 रुपे और minus कितना कर देंगे हम लोग जो exempt हो यानि कि 10,50,000 तो 12,50,000 माइनस 10,50,000 कितना हो जाएगा 2,00,000 रुपे ठीक है यहाँ पर 2,00,50,000 हाँ 2,00,000 रुपे तो यह दो लाक रुपे इसका क्या हो जाएगा यह इसका हो जाएगा taxable gratitude का पार्ट तो इस तरीके से हम लोग निकालते हैं जब employees not covered under payment of gratitude act होता है तो तो यह हम लोगोंने पूरा gratitude वाला पार्ट कवर का लिया है अब अगर आपका कोई भी doubt होता है इस topic से related तो comment करके आप उनसे पूछ सकते हैं बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको like करना मत बूलेगा और साथ में चैनल को subscribe कर देजागा मैं मिलता हुआ फिर आपसे अब next video में thank you